जेके एससबी के एक्जाम को लेकर डिस्केशन चल रही है कि सीबीटी मोड पर होने वाले या फिर उमार तरीके से होने वाले हैं और दूसरी तरफ जेके पी एसके की बात करें हैं जो कि कल होने वाले सिर्द नमर 45 लग चुका है और अगर इन सब को साइट पर रखा जाए त तो दूसरे एंड पर यह कहना चाहूंगा उनकी लास्ट जेट जो है जैसे आज में 16 को वीडियो बना रहूं किसी की लास्ट 18 अगस्त है किसी की 21 अगस्त है किसी की 23 अगस्त है तो टाइम आपके पास कम रहने वाला है इसलिए यह पांच इंपॉर्ड जॉब डिद भी श सीरियल नंबर की तरफ गेंगे तो 45 में आपको देखने को मिल रहा है यह जो कोई सामने सामने हम यह हम भी उमीद करते हो आप सभी घंवी उम्मिद कर रहे होंगे लेकिन दूसरे एंट पर बात करेंगे जैसिए इसमा के इसितीप मोड है पीचसे आई मोड़ होने वाला है करवाता है तो CBT मोड पर जाए जाएगा तो कंप्यूटर बेस टेस्ट आपकी हो जाएंगे अगर टीजिस ने एक्जाम करवाए और चांसे यहीं लग रहे हैं कि टीजिस एक्जाम करवाएगा और हो सकता है इस सिदे चो स्टाइट में एक्जाम कलेंडर है वो कंपोस्ट पर जो भी आवाँ कंफर्म नहीं कह सकते लेकिन पूरे चांसे कि टीजिस एक्जाम करवाए वर उस हिसाब से CBT मोड पर एक्जाम होने जारे हो अगर बाइचांस नहीं भी होता तो दुसरे यहीं कहा चाहरा है ना कि OMR बेस एक्जाम नोंगे जिसे ने खुद से देने और एक करवाए कि एक ग्जाम करवाओ बड़ एक्जाम से ना करवाओ तो दोनों ही अंड से बाते वह पूरी है आ हो जाएंगे और अगर होंगे भी तो अप्टेक से नहीं होने वाले हैं लिए इस तरह कि पूरे हाई प्रॉबैश्य है कि आपको यह प्ढूरे थेटीश क कि और च三 Hyper करो किसी बीतरक्सब्स भीए चला शबर नहीं करें लिएक स्परेट करना हैं इस हूर नहीं करें जाने इस बात पर को फॉकस करना है कि कि तो उसे कैसे इतने कम टाइम पिरिट पर एक मेने के इंदर सही तरी किसे कंप्लेट किया चाहिए और अगर से बसक्राइब करें इन दो बात पर आपको फोकस करना होगा टाइम लिम्टिट है कंप्रेशन जदा रहने वाला है यह और पूरिशनिटी काफी समय के बाद मिल रह यहां पर भी आपके पास टाइम है अगर मैं आपको यहां पर बता हूं तो यहां पर हलाकी 4 September तक का टाइम है अच्छा का आसा टाइम है आप यहां पर एप्लाई कर सकतो ग्राइजोट के लिए वेकेंसी जितने भी जोब अप्लेट में आपको बताऊंगा उन सभी कर लिं ट्विंटीमन ट्विंटीटीटी अगस्त तक रहने वाला है टाइम लिमुटीट अग्राइजोट के लिए इंजिनिर्स के लिए वेकेंसी तो यहां पर बीच्शाम तो सटेम्बर में अपको यहां पर होने जा रहा है नैसल की बात करो तो यहां पर भी अप्लाई कर शकते को प्रोवाइड कर दूँ आप एक क्लिक पे वीडियो को आपको बढ़ाया था मैंने कि इंडिया पोस्ट की तरफ से विकेंश निकाले गए थी जीडिया सुल टैंथ पास थी थाउजन फॉटीन विकेंशी थी हलाकि यहां पर सेलेक्शन होती है जब मोगेश्य में के लग से ऐसे त्युक्त है उसके साथ से की तरफ से भी स्ट्राफ री जो एविकेंश थी महां पर भी टाइम आपके पास है कि आपूस्ट की प्लीकेशन भी राती है तेस अगश तक टाइम में आप वहाँ पर भी एप्लाई कर सकते हो तो वह भी से से की वेब साइट पर बहींक्य यहां पर यहां पर सबसे कम टाइम कर सकते हो और आगे जैसे देखो यहां पर लेवल 5 के हिजाब से 29200 से लेकर के यहां पर आप की रहने वाली है और इक्जाम पर कैसे रहने वाला वह पैटन आपके सामने स्क्रीन में देखने को मिल रहा है अप अगर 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 जीघ्ज लिमीट अगर में बताऊ यहां बागी जो पोस्ट हैं आप जैसे किसी में तो जो बेसिक अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूं यह होस्टल वार्डन वाली है जहां पर एच लिमिट थर्टी फैफ से जादा नहीं होने चाहिए जिनरल काटिगरी के लिए अपके पास डिग्री अगर आपके पास है तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते ह और आज ही जम्मु कश्मी रिव और रिग्रेशन एक्ट का सेकंड पार्ट भी अपलोड हो चुका है जिसमें इसके के सारे 14 पार्ट के बारे को बताया हुआ है पार्ट वने बेशिक्स कंप्लीट करें थे सेकंड पार्ट से हमने इसको दो डिटेल में कवर करना स्टार्ट कर दिसमें पार्ट और आप डू कवर कर दिया है अब नेक्स्ट वीडियो में पार्ट थ्री भी आपके सामने आज जाए जासे एक्जाम ने क्वेशन साती है और इस तरह कि वीडियो या बाकी वीडियो आप देख रहे हो कर यूट्यूब चैनल पर अप्लोड होती जा रह